हाय, वेलकम बैक. आज बनाते हैं एक ड्राई चिकन की डिश, सिंपल सा चिकन फ्राई। बेसिक घर के जो मसाले हैं उनसे बनाएंगे, कोई भी पहले से मैरिनेशन की ज़रूरत नहीं होगी, बस एक अपना मसाला बनाते हैं और स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई को गरम करके ड्राई रोस्ट करते हैं कुछ होल स्पाइसेस। पाँच से छः कश्मीरी लाल मिर्च, दो टीस्पून छोटे वाले होल कोरिएंडर सीड, एक छोटा टीस्पून जीरा, दो हरी इलायचियाँ, एक बहुत छोटी सी काली इलायची है, आधा इंच का ये है दालचीनी सिनेमन का स्टिक, और एक छोटा चम्मच काली मिर्च के पूरे दाने। इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेते हैं जब तक चीज़ें क्रिस्प ना हो जाएं। फिर ठंडा करके इसका आप मिक्सर में पाउडर बना के साइड में रख लें। ये हो गया है मसाले का पाउडर रेडी। अब कढ़ाई में लेते हैं करीब दो टेबलस्पून ऑयल। अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर एक बड़ा प्याज चॉप करके इसमें ऐड कर लिया है। इसे लाइट पिंक कलर का होने तक फ्राई कर लेंगे। करीब तीन से चार मिनट लग जाएंगे मीडियम गैस पर। अब ये कलर परफेक्ट आ चुका है। इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून कूटा हुआ क्रश्ड अदरक और वन टेबलस्पून क्रश्ड लहसुन का। अच्छे से मिक्स करके अब इसे हम मीडियम गैस पे फ्राई करेंगे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक, करीब तीन से चार मिनट। ये मेरे पास है करीब छः सौ सात सौ ग्राम के बीच चिकन। इसे ऐड कर रही हूँ अच्छे से वॉश करके। मिक्स करेंगे, दो मिनट तक इसे कुक होने देंगे ऐसे ही। अब इसमें ऐड करते हैं नमक आधा छोटा चम्मच और लाल मिर्च का पाउडर आधा छोटा चम्मच। अगर आप तीखा चटपटा पसंद करें तो ज़्यादा डालना है। अब जो हमने पहले मसाला भून के पाउडर किया है, दो बड़े चम्मच इसके डाल देंगे। ये मसाला हमने ज़्यादा पीस लिया है तो इसे एक बॉटल में आप सेव करके स्टोर कर लो। कोई भी सब्ज़ी में तड़के के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। अच्छे से मिक्स करके इसे मीडियम गैस पर, लो टू मीडियम गैस पर भून लेते हैं तीन से चार मिनट तक, जब तक चिकन गर्म हो जाए और हल्का हल्का वाइट होना शुरू हो कुक होके।
अब सारे मसाले और चिकन भुन चुके हैं। इसमें ऐड कर रही हूँ एक कटोरी या करीब 100 ml पानी ताकि अब चिकन गलना शुरू हो जाए। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसे। पानी में जैसे ही हल्का उबाल आएगा, मीडियम गैस पर इसे ढाँक के 10 मिनट तक कुक होने देंगे। करीब 10 मिनट बाद एक बार खोल के अच्छे से पूरे चिकन को टर्न कर लेते हैं। आप देख रहे हो मसाला कुक हो रहा है, ऑयल छूटने लग चुका है साइड से। सारे चिकन को एक बार टर्न करके फिर से ढक्कन लगा के मीडियम गैस पे अब इसे गलने तक कुक कर लेते हैं। करीब पाँच से छः मिनट लग जाएँगे और जब तक रेडी हो जाएगा। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, अब इसे खोल के देखते हैं। ये बिल्कुल रेडी हो गया होगा। ये देखिए, देखने में ही रेडी लग रहा है। मसाला बहुत बढ़िया कलरफुल ऑयल छोड़ चुका है, कुक हो गया है, बहुत बढ़िया कलर आ गया है, महक भी अच्छी है, सिंपल मसाले थे। अब एक प्याज लिया है मैंने मीडियम साइज़ का, स्लाइसेस में इसको कट कर लिया है, ये ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, बीजे हटा के मैंने स्लाइसेस कर ली हैं, इसे भी इसमें ऐड करके मिक्स करेंगे। गलाना नहीं है प्याज टमाटर को, ये सिर्फ एक क्रंच के लिए है। ये प्याज टमाटर हीट में अपने आप थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँगे। तो अब आप गैस बंद कर लो। आधे नींबू का जूस इस पर निचोड़ के थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया भी स्प्रिंकल करते हैं। अब है हमारा फटाफट बनाया हुआ सिंपल सा चिकन फ्राई एकदम रेडी। ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी है। Thank you for watching and do subscribe the channel.